प्यारे बच्चो, चेसी आठी द्वारा, क्लास 12 के लिए हिंदी कोर का मॉडल प्रस्ण पत्र 64 का अंसर इस वीडियो के माध्धम से आप लोगों को बताऊंगा वीडियो लंबा ना हो, इसलिए हम केवल अंसर को बताएंगे आपको आप लोग कोश्चन को इकनॉमिक्स प्लस चैनल के कम्मूनिटी टैब से देख सकते हैं शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जरूर सेयर करें ताकि और विबच्चों से लाभर्मित हो सके तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं खंड का में अपठिद बोध है इसका विताव पढ़ना इससे जुड़े सवाल के अंसर देना है तो से पहला का है का का अंसर है सांती के लिए आउसक है सुख के साधनों की सामानता खं का अंसर है तेजस्वी लोगों की पहचान या है कि वे अपने अधिकारों को हासिल करने के लिए संगर्ज करते हैं अब ये कहानी को पढ़ना इससे जुड़े सवाल के जवाब हम लोग को देना है तो गा का अंसर है जीवन का सबसे बड़ा कलाकार वा है जो काम करने की विधी और संगती का चुनाव करना जानता है खा का अंसर है अच्छी बुरी संगती का चुनाव सबसे महत्पून है क्योंकि इसी पर हमारी सफलता एवं असफलता निर्भर है गा का एंसर है इसका सिर्षक है जीवन में उप्युक चुनाव का महत अथवा उप्युक चुनाव की सफलता अब खंडखा में आते हैं खंडखा में मेरे जीवन का लच या लोकतंद्र में चुनाव पर निबन आपको लिखना है तो सबसे पहले हम लोग मेरे जीवन का लच है, परतेख व्यक्ति का जीवन में कोई ना कोई लच होता है, लच भी इन मनुस इधर उधर भटक जाता है, अताब परतेख व्यक्ति को अपना लच निधारित कर लेना चाहिए, मैंने अपना लच निधारित कर लिया है, मैं दोक्टर लेकिन पैसा कमाना उद्देश नहीं पैसा तो डॉक्टर के पास स्वता सीमित रूप से चला आता है भारत गाउं का देश है डॉक्टर लोग देहातों में जाना नहीं चाते क्यूंकि वहां सहरों की चका चौन नहीं होती नगरिये सुधाय नहीं होती यहां तक कि जिस वेक्ति का प्रारमिक जीवन गाउं में ही बीता हुआ भी अब डॉक्टर बन जाने पर गाउं में नहीं रहना चाहता वह भी सहर की लुभावनी चका चौन में खो जाता है लेकिन मैं इसा नहीं करूंगा आप विश्वास मानिये मैं उन डॉक्टरों से बिलकुल अल मिर्ति होती है मैं इस कलपना से काब जाता हूँ अता मैं डॉक्टर बन कर किसी गाउं में ही अपना किलनिक रखूंगा और गरीबों की जो बिलकुल मुक्त सेवा करूंगा मेरे पिता जी ने मुझे अपना लच पूरा करने की अनुमती दे दिये है बाक बाको गाउं के ल दोनों चीजे यस और धन आते हैं लेकिन मैंने पहले बता दिया है कि धन की और मेरा कम ध्यान दूँगा केवल डॉक्टर बनना उद्देश इलाज हो लेकिन आप कहेंगा कि अस्पताल बनाने के लिए धन कहां से नहीं है गाउं में एक अस्पताल खोलने का इरादा है जि परते गाउं में एक डॉक्तर या स्पताल हो जाए तो देश की काया पलट हो जाएगे अब हैं लोकतंद्र में चुनाओ तो विश्व में अनेक प्रसासन पर नालिया जिसमें लोकतंद्र सबसे शासन पर नाली मानी जाती है अब रहाम लिंकन ने लोकतंद्र की परिभासा इस परकादी लोकतंद्र जनता द्वारा जनता के लिए जनता पर सासन है भारत के लिए गर्व की बात है कि यहां स्वतनत्रता प्राप्ति के पहचात प्रजा तांत्रिक सासन वेवस्था को अपनाया गया भारत का लोकतंद्र विश्व का सबसे बड़ा लोकतंद्र है भा किसे भोट देनी है किसे सासन की सत्ता सोपनी है या सब चुनाओं के दौरान जंदा के द्वारा किये गए मद्दान पर अधारित होता है यदि नेता जंदा के हिद के कारियों में रूची लेता है और उन्हें सुईधा उपलब्द कराता है उनकी समस्याओं को बड़े अधि कारियों तक पहुचा कर समधान का पर्यास करता है तो जंदा उसे चुनाओं में भारी बहुमत से जीत कर सहरा बांती है और यदि चुनाओं जितने के बाद कोई नेता अपने वादो मत नहीं होता से मुकरता है तो आगे आने वाले चुनाओं में जंदा उसे किसी कीमत पर मत नहीं देगी लोकतन सासंत पनाली वास्त्विक रूप में जनता के हित में सरूपरी रखकर जनकर न्यान को महतु देता है परन्तु दुर्भागवस भस्टा चार निती का अपराधीकरन लाल फिता साही आदीत तो हमारे लोकतन को खोखला बना रही है जनता को जागरुक ह को कर इन्हें रोकना होगा तभी हमारा लोकतन सफल कहलाएगा खर नंबर है कानून विवस्था की बिगड़ी विथिती पर दैनिक समचार पत्र के संपादक को एक पत्र लिखना है तो यहां लिखना है सेवा में संपादक दैनिक भासकर राची विशाय कानून विवस्था अब्लिक चोरी में विर्दी महास है आपके सम्मानित पत्र के माध्यम से मैं भारत के सरकार के ग्री विवाग का ध्यान अपने छेदर की दैनिय सांती विवस्था के संबन में आकरसित करना चाहता हूँ हम लोग मधुपूर छेदर के रहने वाले हैं मधुपूर से दो मिल की दूरी पर अपोया बेजलपूर नामक गाउं हैं जहां दो वर के लोगों में पिछले तीन वरसों से बेहत तनाव रहता है इस अउधी में करीब 25 लोग मारे जा चुके हैं आसपास के गाउं पर भी इस है मधुपूर में एक ठाना लगा है लेकिन वहां से इस छेद की वेवस्था को बनाया रखना संभाव नहीं है होना तो या चाहिए कि स्वायम अमया बेजलपूर के बीच में एक पुलिस फांडी हो साथ ही कल्यानपूर से जो सड़क उन गाउं से होका गुजरती है उस प तक ठोस कदम नहीं उठाए जाएंगे तब तक कुछ नहीं होने को है आसा है सरकार अविलम इस दिशा में ध्यान देगी भव दिये अपना नाम लिख देना अपना जगा का नाम अब दिनांग दे देना है दूसरा कोस्चन है इसी का गर नंबर उसमें पेजल के घोर संकट या अज पूरा न पेजल की अनियमित पूरती से परेशाण है अधिकतर चापाकल मरमत के इंतजार में बकार पड़े है नलो में पांच-पांच दीनों तक पानी नहीं छोड़ा जाता है, पानी आता भी है तो आदे एक घंटे के लिए, लोग आधी राज से ही बरतन बाल्टी लिए लाइनों में खड़े रते, पानी के लिए आपस में मारपीट भी हो जाती है, आपसे सबीना आगरा है कि समस्या से निज घंटना की तथात्मक प्रस्तुती है, इसके लेखक में निम्लिखी तथ्वे, पहला है तथ्य परक्तार, रिपोर्ट तथ्यों पर आधारित होती है, या किसी छोटी घंटना पर भी हो सकती है, तथा बड़ी घंटना पर भी, जब तग रिपोर्टर तथ्यों को पाठकों के सामने नहीं रखता वा रिपोर्ट नहीं होती इसमें आकड़ों तथा तथ्यों की जरुवत होती है दूसरा है पत्यच अनुभव रिपोर्ट लेखन पत्यच अनुभव पाधारित होता है रिपोर्टर घटना अस्तर पर पहुंच कर घटना का जैजार लेता है वा तथ ए तो वा नीरस हो ही जाता है पाठक उसी रिपोर्ट को पढ़ता है जिसमें कम सब्दों में अधिक जानकारी दी गई हो बड़ी रिपोर्ट उबाव हो जाती है रोचकता वा क्रमबत्ता रिपोर्ट में रोचकता तथा क्रमबत्ता जरूर ही है यदि घटने का सिलसिले वार व पुत्त के कोश्चन इस कवीता को पढ़ना है और इससे जुड़े सवाल के अंसर देना है तो इस पंतियों में कवी ने बादल के क्रांती कारी स्वरूप के माध्यम से समाज के क्रांती के बाद बदले स्वरूप का उलेक है क्रांती के पजधर छोटे लोग होते हैं पौधे एंसर है राम के विलाब का मनो वो चित वर्नन बहुत सबहाविक है भासा आउदी है चंद दोहा है यहां राम भगवान का उतार नहीं अपितु समान मानव है चोथा का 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 एंसर है बड़े-बड़े महलों में रहने वाले धनी वर के आवास को कभी ने आतंग भवन की संग् दी है वस्तुता इन भवन में रहने वाला धन्मान मजदूरों पीडितों का सोसन कर उन्हें आतंकित करता है दूसरी ओर से धन्मान खुद भी क्रांती के भहे से आतंकित रहते है इसलिए यहां आतंक भवन दुरुद्यक के तथा पुंजी पत्यों की वास्पित्ता पर व उठते हैं वे धन, पुत, इस्त्री और परिवार के सामने सगे भाई को ज्यादा महत्व देते हैं गा का एंसर है इस रुबाई में कवी ने बालक की जिद एवो मा की चतुराय का अकरसंचितरन किया आंगल में खड़े होकर बालक चांद को देखकर ठुनकने लगता है और चांद को लेने की जित कर रहा है बालक का मन चांद को देखकर ललच गया है और मा उसे हाथ में आयना पकड़ा कर करती है लो देखो चांद उतर आया है पाच्वा नमबर कोश्चन का का अंसर है लड़ू मठरी के लालच के बाव जूद जब लेखक पानी फेकने के लिए रही हुआ तो जी जी ने समझाया कि यह पानी फेकना अर्ध्यन देना है दान देना है त्याग है और बुवाई जैसा है हम अभाव की स्थिती में जितना त्याग करते हैं चोगुना अटगुना हमें वापस मिलता है पांच छे सेर गेहू बोकर हम तीस चालिस मन गेहू प का जेल रहे गाउं में जब रात भर लुठन पहलवान को होलक बचती थी तो औस दी उपजार पथ विहिन प्रानियों में सब जीवनी सकती भरती थी वह आवाज बुढ़े बच्चे जवानों की अस्पंदल सुन्यता सनायों में बिजली भर देती थी दंगल के दिर सकार क से मुक्त कर देती थी गा का एंसर है लेखक ने केवल कानूनी प्राधिंता की स्थिती को हो दास्ता नहीं कहा है बलकि वेक्ति से अपना पेशा या विवसाय चुनने की स्वतनता चीन लेना भी दास्ता है दास्ता मेवा इस्थिती भी आ सकती है जब वेक्ति को दूसरों द्वारा निधारित वहवार और करतव्यों का पालन करने के लिए विवस होना पड़ता है छट्था का है अंसर तुलसी दास का रचना है कवितावली और गितावली घरमवीर भारती का है गुनाहों का देवता और बंद गली का अखरी मकान सात्मा का अंसर है जूज का अर्थ ही होता है युधिया लड़ाई युध आत्म कथात्मक सैली से लिखा गया उपन्यास है इस पाठ का कथानाग स्वाइम लेख्ख है जो पाँचवी कच्छा में फेल होने के उपरांद उसके पिताजी उसकी पढ़ाई पाबंदी लगा दी थी पढ़ने को आतूर रहने वाला कथानाग भैवित होका पीता जी से अपनी पढ़ाई के बारे में बात नहीं करता था समा सुधारक व्यक्तित वाले दातरा जी राव की प्रेना एवं निर्देशन पाकर वा पढ़ने के लिए स्कूल गया वर्ग में अप उपेच्छित होने के बाद भी वा बिचलित नहीं हुआ निरंतर अभ्यास के कारण वा सफलता की सीडियों पर चड़ता गया वैसे विद्याथी जो पढ़ाय के परती आसकती नहीं रहते हैं उन्हें कथानाक का जीवन विर्थ सुनकर पढ़ाय के परती सजग हो जाना चाहिए इसी का अथवा का अंसर है एन फ्रेंग एक साधारन परिवार की लड़की है जिसकी सम्वेदल सीटा एक सजग समदार व लगतियों से इन साथ में सेवान दाम दंपती हमेशा उसकी नुक्ता चीनी करते हैं एन की मा भी केवल उपदेश्टा वन कर वहवार करती है पीटर से उसका लगा तो है किन्तु वह भुन्हा किस्म का वेक्ति है जिसे बात करना उसे असान नहीं लगता हुआ परकिति के प आध्यम चुनने के लिए विवस किया होगा ताकि वह अपनी भावना संबेदना उदारता व्यक्त कर सके आठवा नंबर कोस्चन का अंसर है लगभग डेड़ साल पाट साला से दूर रहने के बाद लेखक जब उसी कच्छा में पढ़ने के लिए पाट साला पहुंसता है तो उसे मास्टर या पाट क्रम का ज्यान नहीं था उसके सापाठी भी गली के दो लड़कों को छोड़ का अपरिची थे अधिकान लड़के उससे छोटी उम्र के थे वह लुड़े के थेले में पिछली किताब कौपियों को लेका पट साला गया बेंच के एक सीरे पर दिन कर मास्टर के टेबल पर रख दिया था तथा उसकी धोती की कांच दो बार भीजने की कोशिस की इस परकार उसे पहले ही दिन मजाक का पात्र बनना पड़ा तथा सरारती बच्चों ने उसे काफी परिशान किया अपनी स्थिति उसने खिलोने के लिए बने कोवे के लगते हैं इसी का अथवा का अंसर है एन के पंदरा वर्षपुन होने पसो लहमा जनमदीन मनायागा जिसमें उसे ढेर सारे उपहार मिले हुआ लिखती है मेरा एक और जनमदीर गुजर गया इसी साब से मैं पंदरा बरस की हो गए मुझे काफी सारे उपहार मिले है इस प बिस्कीट ममी पापा की तरफ से बनस्पती विज्ञान की एक किताब मारगट की तरफ से सोने का एक ब्रेसलेट वांदान परिवार की तरफ से इस्टिकर अलबम डसेल की तरफ से बायो माल्ट और मीटे मतर पीयप की तरफ से मिठाए बेब की तरफ से मिठाए और लिखने के लिए कौपियां और सबसे बड़ी बात मिश्टर कूगलर की तरब से मारिया तेरेसा नाम की किताब तथा क्रीम से भरे चीज के तीन स्लाइस पीटर ने पियोनी फुलो का खुबसूरत गुस्ता दिया बेचारे को ये उपहार जुटाने में अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ी लेकिन वह भी कुछ और जुटा ही नहीं पाया तो बच्चों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा जरूर सेयर कीजेगा बिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई